अगर आदर निरादर का असर पड़ता है तो असली चीज मिली ही नहीं कोई आदर करे या निरादर करे अच्छा कहे या बुरा कहे सहायता करे या असहायता करे सुख दे या दुख दे सब को छुट्टी दे दो दुनिया जाए भाण में हमारा परम सुंदर परमात्मा हमारे साथ सदा है एक परमात्मा सब जगह मौजूद है परिपूर्ण है और हम तुम परमात्मा का अंश है शरीर हमारा नहीं हमारे लिए भी नहीं यह बात पक्की मानलो हो जाएगा बेड़ा पार मनुष्य शारी किसलिये मिला है? विचार करें भगवान एक से अनेक किसलिये हुए? केवल प्रेम के लिए भगवान कृष्ण ही राधा और कृष्ण रूप से दो किसलिये बने? केवल प्रेम के लिए नहीं तो एक से दो होने की क्या आवश्यक्ता थी? भगवान से प्रेम करना असली काम है वही असली काम अब नहीं करोगे तो कब करोगे इसी जन्द में करना है आपको यह निगरानी रखनी है कि 24 घंटे में आपको ज्यादा सुमिरन किसका होता है भगवान का सुमिरन अधिक से अधिक होना चाहिए भगवान को अपना मानना चाहिए भगवान के सिवाय कुछ सुहाय नहीं, मीठा लगे नहीं भगवान सदा प्यारे, मीठे लगते रहे और प्रेम सदा बढ़ता रहे इसके जैसा आनंद कहीं नहीं है गुरु पूनम परो पर सभी साधकों के लिए मेरा यही शुप संदेश है झाल